स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश। मैं हूं आपके साथ मीनाक्षी। राजधानी पटना में नए साल के जश्न की तैयारियां तो चल रही हैं, लेकिन ओमिक्रोन के खतरे ने आशंका भी पैदा कर दी है। जिन लोगों की साल के पहले दिन कहीं और जाने की योजना है, वे सरकार की गाइडलाइन का इंतजार कर रहे हैं। नए साल के लोग खरीदारी कर रहे हैं, होटल और मॉल भी तैयारियों में जुटा हुआ है, लेकिन आशंका खतरे को लेकर गहराती जा रही है।
नए साल की खुशियों में ओमिक्रोन का खलल, जश्न की तैयारी महामारी का डर भारी। ये तैयारियां नए साल के जश्न की हैं। नया साल आने में अब चंद दिन ही शेष रह गए हैं, लेकिन इस साल भी खुशियों में खलल पड़ता दिख रहा है। जश्न की तैयारियां तो हैं, पर ओमिक्रॉन के खतरे से लोग आशंकित भी हैं। हम आपको राजधानी पटना के मॉल और बड़े होटलों में जश्न की तैयारियों के बारे में तफसील से बताएंगे। उससे पहले सोशल एक्टिविस्ट ऋचा राजपूत से सुनिए नए साल पर इनकी क्या तैयारी।
तो नया साल आने वाला है, लोगों में उल्लास है, हर्ष है कि नया साल आएगा, फिर नए साल के सेलिब्रेशन के लिए भी लोग तैयार हैं। हमारे साथ ऋचा राजपूत हैं, पटना की जानी मानी सोशल एक्टिविस्ट हैं, इनके पास भी आए हैं और ये भी घूमने की शौकीन है। तो सीधे ऋचा जी आपसे ही जानेंगे कि इस बार कहाँ जा रही हैं और कैसे सेलिब्रेशन करने वाली हैं।
सर देखिए, जिस तरह कोरोना का कहर और डर है ना, तो हर बार प्लान बनता है और हर बार प्लान रैप अप हो जाता है। फ़िलहाल हम लोग प्लान बनाए थे आ, कि पिछले साल तो हम लोग का गोवा का ट्रिप था, इस बार हम लोग प्लान बनाए थे कि चलो कहीं बाहर चलते हैं, दिल्ली से फिर शिमला और ये सारी जगह पे घूम के आएंगे। लेकिन ये फिर तीसरा चरण जो आ गया ना, तो सोच रहे अपने चरण को घर में ही रखें। <laughs> तो आ, मतलब यही है, अभी प्लान हम लोग का है कि आ, शिमला और ये मनाली ये सब साइड जाएं, बट ये अभी हम लोग वेट कर रहे हैं क्योंकि दिल्ली सरकार भी कल अनाउंसमेंट की है कि वो बंद कर सकती है, मतलब लॉकडाउन लग सकता है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखें तो हम वेट कर रहे हैं, इसलिए टिकट अभी तक नहीं काटे हैं, क्या बोले, बस यही डर के कारण।
दो साल से तो कहीं जा नहीं पा रही हैं, उसके पहले भी कहीं कहीं गई होंगी, तो थोड़ा वो सब याद बताइए कि जब नए साल में सेलिब्रेट करने जाती थी और दो साल से नहीं गई तो कितना मिस किया?
बहुत ज़्यादा। पता है क्या कि अब जो आप जाइएगा ना तो बिहारी भाषा में कहेंगे अक्कछ मन हो जाता है ना, वो अक्कछ मन हो जाएगा आपका, मतलब आप एक बिल्कुल इनवाइट हो जाइएगा कि आपको हर वक्त आपका जो सेकेंड वैक्सीनेशन है या फिर फर्स्ट वैक्सीनेशन का कार्ड रखना है, फिर आपको आरोग्य सेतु ये सारी चीज़ें हैं, सैनिटाइजेशन, मास्क, ये सारी चीज़ें रखनी पड़ेगी।
ऋचा कहती हैं वे उन दिनों को बहुत याद करती हैं जब महामारी नहीं थी। इनका कहना है कि कोरोना ने खुशियों में बट्टा लगा दिया है।
और पहले क्या था ना, बिंदास था, मतलब आप जाएं कहीं पे भी, आ, मतलब घूमने जा रहे हैं, रेस्टोरेंट में जा रहे हैं, कहीं बैठ रहे हैं, आराम से बात करें, लोग आ जा रहे हैं, वो डर नहीं था। अब तो बगल में कोई सट भी जाता है ना, तो सबसे पहले सैनिटाइज़र इंसान हाथ में ही लगाते हैं कहीं उसको कुछ हो ना। तो ये डर के साथ आपकी खुशी में थोड़ा बट्टा लग जाता है। पहले ये चीज़ें नहीं थी, पहले बहुत अच्छा।
बहुत सारी जगहों पर आप गई होंगी, कौन सा डेस्टिनेशन जो है ज़्यादा अच्छा लगा?
देखिए, अभी लास्ट में हम लोग गोवा गए थे, आ, मैं और मेरे हस्बैंड गए थे। बहुत अच्छे तरीके से, मतलब सब खुशनुमा माहौल था, लेकिन वही क्राउड, जो एक क्राउड होता है ना, जो होना चाहिए था, वो चीज़ें मिसिंग थी। और जब कहीं पे भी आप जाते हैं तो वहाँ की खूबसूरती वहाँ के लोकलाइट के लोग ही होते हैं। जब वही घर में बंद है तो आप वहाँ पे क्या जाके देखिएगा, दो जने यहाँ पे वही देख रहे हैं। <laughs> तो वहाँ पे वो चीज़ें मिसिंग थी। जब हम लोग गोवा गए थे, आसपास की चीज़ों को देखे थे, तो वहाँ पे लोकलाइट्स जो थे वो काफ़ी रिजर्व थे कि चलो ठीक है, मास्क लगाए हुए हैं। वैसे वो लोग काफ़ी एक्टिव रहते थे। अब जैसे बिहार में आप आए और लिट्टी वाला ठेला ही ना लगाए तो लोग क्यों आए देखने के लिए। हम बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें बंद हैं। आप मंदिर, वहाँ पे मंदिर अभी भी नहीं खुला हुआ था। आप दिल्ली का बहुत सारा मंदिर है, आप वहाँ जाए तो बंद है। तो मतलब जाना वेस्ट लग रहा था। अभी भी वही लग रहा है, अभी वही हम लोग सोच रहे हैं कि क्या करें, क्या प्लान करें।
ऋचा की सास ने नए साल के जश्न की पुरानी यादें साझा की।
मेरे हस्बैंड थे उस वक्त हम लोग घर में ही इंजॉय करते थे, बाहर तो नहीं जाते थे, बच्चे थे, हम लोग थे, सब अपना घर में इंजॉय करते थे। रात में जैसे बारह बजे रात के बाद अपना जितना होता था सब मिल के इंजॉय किए। हमारे परिवार में ऐसा था ना कि बाहर भीतर ज़्यादा जाना आना ना था नहीं, हस्बैंड ज़्यादा बाहर लेके जाते नहीं थे, बस जितना करना है घर में कीजिए, बाहर नहीं जाना है।
इसके बाद हम एक दंपति चंदन और श्वेता के पास पहुंचे। ये पहले मुंबई में नौकरी करते थे, पर अब पटना में इनका कारोबार है। इस बार ये नए साल का जश्न अंडमान निकोबार में मनाना चाहते हैं, पर अभी निगाह ओमिक्रॉन पर बनी हुई है।
बहुत ही कम कपड़ों में, बहुत ही कम मेकअप में सिर्फ उस जगह का आनंद लेना है, वहाँ के लोकल फूड का, लोकल लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा बात करने की कोशिश रहती है। Local food, local tradition, local folk dance क्या है वहाँ का, कोई भी लोकल चीज़ हमें मिल जाए तो वो चार चांद कर देती है, क्योंकि फिर वही चीज़ें जो याद दिलाती हैं और वहाँ की विशेषताओं से अवगत कराती हैं, तो यही रहता है। और अंडमान में एक और चीज़ है, अंडर वाटर सी डाइविंग, जिसकी हम लोग बहुत प्रतीक्षा कर रहे हैं। हमने गोवा में भी किया था, लेकिन उतने अच्छे अंडर वाटर डाइविंग नहीं मिला था और रीफ्स जो थे उसके बहुत खूबसूरत, पर हमने अंडमान के बहुत सारे वीडियोस देखे हैं, यूट्यूब वीडियोस देखे हैं, जो और भी उत्साहित कर रही है। और अब वेट नहीं हो रहा, अब जल्द से जल्द वो सत्ताईस अट्ठाईस तारीख आए ताकि हम एक तारीख पूरी अच्छी तरीके से मना सकें। अभी हम लोग सिक्किम भी होकर आए थे और वहाँ की जो व्यवस्था है बहुत ही पाबंदी है। वहाँ पे बहुत ज़्यादा टूरिस्ट एक साथ नहीं घूम सकते हैं और और इवन कार्स का भी था। अंडमान के भी हमने कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस पढ़े हैं। ओमनी कोरोन कोरोना को लेकर बहुत ही एहतियात वहाँ पे भी बरते जा रहे हैं और टूरिस्ट अभी तो सभी चाहते हैं पर लिमिटेड तौर पे चाहते हैं। हम दोनों ही डबल वैक्सीनेटेड हैं और R T P C R test भी हम रेडी रखेंगे और बाकी जो भी सरकार की तरफ से गाइडलाइंस आएंगी वो हम पालन करेंगे।
हम लोगों ने भारत में हर एक साल, हर एक नया साल हम लोगों ने एक नई जगह पे बिताया है। रिसेंटली हम लोग पिछले साल हम लोग कश्मीर में थे और हम लोगों ने कश्मीर वहाँ पे डल लेक के ऊपर हम लोगों ने नया साल बिताया। वो नए साल में जब पहला दिन आप अपनी आँखें खोलते हैं और एक नई जगह अपने आप को देखते हैं, उसकी जो विशेषताएँ हैं, उस जगह की जो खूबसूरती है जो आपके अंदर जाती है, वो मतलब वो इतना ज़्यादा एनर्जेटिक होता है, इतना ज़्यादा आपको फ्रेशनेस देता है जो कोई चीज़ नहीं दे पाती है। आप साल के भले ही बाकी सब दिनों में आप जाएँ घूमें, वो उतना मनोरम नहीं रहता है क्योंकि वो एक आम दिन होता है। बट फर्स्ट जनवरी जो होता है अपने आप में एक अलग सा दिन होता है, एक नया एक मानसिकता लेकर के होता है कि आज एक नया साल का पहला दिन है।
ओमिक्रोन की आशंका के बीच भी पटना के मॉल में महिलाएं नए साल की शॉपिंग करती दिखीं।
बेसिकली पटना आई हूँ शॉपिंग करने के लिए। मैं रहती हूँ लखनऊ में और लखनऊ छोड़ करके मैं पटना आई हूँ क्योंकि बिहार बिहार में ही जाके शॉपिंग करनी चाहिए, बिहारी ट्रेडिशनल, तो इसलिए मैं बस शॉपिंग कर रही हूँ।
हाँ। नहीं, सबसे ये तो बहुत अच्छी बात है कि आप लखनऊ छोड़कर पटना पहुंची हैं।
छोड़ कर यहाँ
आ, इस बार घूमने कहाँ जा रही हैं? क्योंकि दो साल से देखा जाए बीस में इक्कीस में लोग कहीं नहीं जा सके कोरोना की वजह से, तो इस बार क्या कुछ आउटिंग का प्लान है?
कहीं नहीं जा। देखिए, कोई भी प्लान करे तो सब ये प्लान करे इस हिसाब से कि सारी जगह सुरक्षित तो अभी है नहीं टोटली, तो उस हिसाब से प्लान करिए कि आप पहले पता करिए कि कितने केसेस वहाँ पे कम हो चुके हैं, कितने वैक्सीनेटेड पीपल हैं, और आप जिस रिजॉर्ट में जा रहे हैं वहाँ की पूरी हिस्ट्री ले लीजिए। उसके बाद आप जहाँ भी जाना चाहें आप जा सकते हैं नए साल में।
आप जा रही हैं कि नहीं?
बिल्कुल बिल्कुल, मैं जा रही हूँ, मैं लोनावला प्लान कर रही हूँ।
आप कहाँ? जी, तो प्रिकॉशंस लेके जा रही पूरा।
हाँ बिल्कुल, प्रिकॉशंस फुल्ली वैक्सीनेटेड हो गई है पूरी फैमिली और बस।
उसके पहले कहाँ कहाँ गई हैं आप?
उसके पहले हम लोग उदयपुर गए हैं, अभी बीच में दो साल के बाद हम लोग उदयपुर गए और उसके पहले तो अभी कहीं।
यहां कई और लोग भी खरीदारी करते दिखे। नए साल के लिए सभी की अपनी अपनी तैयारी है।
नए साल पर कहाँ प्लान बनाया है जाने का?
अभी तो कहीं नहीं जाएंगे, घर में रहेंगे, क्योंकि कोरोना अभी तो ओमिक्रोन चल रहा है वापस, तो अभी कहीं जाना आना तो नहीं है। वही है, ससुराल विजिट करना है तो अब सबके लिए कुछ ना कुछ लेके जाना है।
हाँ, कोविड दो साल से कोविड ने घेर रखा है सभी को और टूर प्रोग्राम सभी का क्लोज़ हो गया है था। अब अब लोग क्या कहते हैं, टूर प्रोग्राम तो बनाएंगे अक्सर जाने के लिए, क्योंकि एक मौका मिला है नया साल बाहर जाने के लिए। और लोग ठंड का मौसम है अक्सर सब जगह, तो ठंड के कपड़े लोग खरीदारी कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूँ और प्लान है
हम्म, पूरा सेलिब्रेट करना है।
सेलिब्रेट करना है।
नए साल के सैर सपाटे से पहले लोग ब्यूटी पार्लर और सलून भी जा रहे हैं।
हर बार की तरह हम लोग एक फैमिली गेट टुगेदर ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। अ, सारे फैमिली मेम्बर्स एक जगह गैदर होंगे, हम लोग खाना पीना दिन भर हम लोग साथ में रहते हैं और फिर शाम को एक छोटी मोटी पार्टी किसी भी होटल में जहाँ भी अरेंज्ड, आजकल तो हर होटल में न्यू ईयर ईव का अरेंजमेंट बहुत ही अच्छा होता है। तो अब इस बार तो अभी तक कुछ अनाउंसमेंट्स नहीं हुई हैं ड्यू टू कोविड, लेकिन जहाँ भी होगी हम लोग ज़रूर पार्टिसिपेट करते हैं।
और ये बताइए कि तैयार प्रिपरेशन क्या, जैसे शॉपिंग लोग करते हैं नए साल पर नए कपड़े पहनते हैं, हेयर कट कराते हैं, मेकअप कराते हैं,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ, ये तो है ही। जब तक लुक्स का तो आदमी की खुशी शुरू होती है अपने आप को आईने में देख के ही, जब वो अच्छा दिखता है तो अपने आप अंदर एक डिफरेंट जोश आता है कि अच्छा now we are ready to go out, तो वो तो ज़रूरी है ही।
ट्रेन जो है ना वो दो तारीख को है, ठीक है। तो हम लोग न्यू ईयर का पूरा प्लानिंग कर रहे हैं, पुरी के लिए निकल रहे हैं, क्योंकि पुरी में ठंड भी वैसे नहीं होती है और उसके लिए स्पेशली ज़रूरी है हम लोग को भाई हेयर स्पा, क्योंकि वहाँ पे समुद्री इलाके हैं जिसमें हम लोग बहुत चीज़ कर सकते हैं। तो इंजॉय करने के लिए ऑब्वियसली सी बात है, हेयर का क्लीन होना और फेस का बिल्कुल बहुत ज़रूरी है कि हम लोग अपने पर थोड़ा सा ध्यान दें इसके ऊपर से।
यानी पूरा प्रिपरेशन है।
<laughs> एकदम एकदम एकदम।
और कपड़ों की क्या कुछ?
क्योंकि कपड़ों में थोड़ा सा एक होना चाहिए, वेस्टर्न होना चाहिए, क्योंकि इंडियन तो हम लोग भाई शादी वादी में पहनते ही हैं, थोड़ा आउटिंग हो रहा है तो थोड़ा वेस्टर्न कल्चर के हिसाब से डालेंगे हम लोग जो भी होगा। एंड मेरी स्मॉल किड बेबी है जो वो भी बहुत इंजॉय करेगी, क्योंकि वो सी बीच में बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं, दैट्स इट.
सबसे बड़ी बात है कि दो साल से कोरोना की वजह से कहीं नहीं जा पा रहे थे।
हाँ हाँ, कहीं नहीं जा पाए थे। अदरवाइज़ हम लोग पटना में बहुत सारी पार्टीज़ होती थी, बहुत सारे होटल्स में होता था, गेट टुगेदर होता था, तो वहाँ पे हम लोग हमेशा करते आए हैं। पनाश हो गया और भी बहुत सारी बड़ी बड़ी होटल्स होती थी जहाँ पे हम लोग ने हमेशा गैदरिंग की है और बाहर भी होती। इस बार हम लोग ने सोचा कि गैदरिंग कहीं बाहर होना चाहिए।
तैयारियाँ बहुत तरीके की होती हैं, स्पेशली सैलून का जो भी में तैयारियाँ होती हैं, हेयर कलर हो गए, different type of the hair colour हो गए हैं, फिर स्किन के लिए फेशियल हो गए, ट्रीटमेंट हो गए, हेयर स्पा हो गए। जो भी आउट आउटसाइड जाते हैं अपने शहर से, अपनी सिटी से, वो सैलून में जाके अपना कलर पे ज़्यादा फोकस करते हैं, कुछ हम अलग दिखना चाहते हैं, समथिंग इज़ डिफरेंट. तो हम लोग कलर में ज़्यादा प्ले करते हैं प्ले करते हैं, खेलते हैं।
और जैसे कि आज मैडम का भी कलर हुआ है, सुबह में दो कलर कर चुके हैं हम लोग। तो अब बाहर भी जा रहे हैं, कुछ पटना में भी सेलिब्रेट कर रहे हैं, क्योंकि आप देख ही रहे हैं कोविड की सिचुएशन कैसी है, तो लोग उससे डरे हुए भी हैं।
सब लोग बाहर जा जा रहे हैं।
नए साल का जश्न मनाने लोग देश विदेश भी जाते हैं, लेकिन बिहार के पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद का कहना है कि बिहार में भी एक से बढ़कर एक पर्यटन स्थल है और पर्यटन विभाग ने पूरी तैयारी कर रखी है।
बोध गया से, राजगीर से और पटना पाटलिपुत्र, वैशाली और आपको केसरिया स्तूप, नंदगढ़ से वाल्मीकि नगर, सबको हम लोग जोड़ने का काम कर रहे हैं। अगले साल पूर्ण रूपेण से आपको पर्यटन के द्वारा किए गए कार्यों की जानकारी निश्चित मिल जाएगी। अभी हमने आठ योजनाएं अभी स्वीकृत की है, आठों का छः का तो टेंडर हो गया है और दो का काम चल रहा है। हमने शिलान्यास भी गया में किया कल जाकर, वहाँ में कटेश्वर धाम का, और उसके बाद यहाँ गुरुद्वारे में भी चल रहा है आपका लाइट एंड साउंड वाला, और ये आपका वैशाली में भी चल रहा है। ओरनी झील में हमने जो है सो आपका कॉटेज बनाकर वहाँ रेस्टोरेंट खोल के कि ताकि ओरनी झील में सैर लोग करें, गोवा के समान। जिस तरह गोवा में मोटर बोट से लोग घूमता है और सैर करता है, उसी तरह 10 किलोमीटर के दायरे में पूरे झील पड़ा हुआ है, वो चारों तरफ पहाड़ से घिरा हुआ है, जिसमें हम लोग पौधारोपण भी करा रहे हैं उसके नदी के किनारे किनारे, और जल स्रोत को भी देख रहे हैं कि इसका पानी कभी नहीं घटे। और वहाँ दो मोटर बोट और एक मोटरसाइकिल हमने दिया है, और कॉटेज के निर्माण के लिए हमने सात करोड़ रुपया सैंक्शन किया है, वो टेंडर हो चुका है।
पटना के मॉल, रेस्टोरेंट और होटलों में भी खास तैयारियां की गई हैं।
लगभग चौदह साल होने जा रहा है और हर साल हम लोग विशेष तैयारी रखते हैं नए साल में, क्रिसमस डे में। तो निश्चित रूप से इस बार भी जो मॉल अभी कल से सजना शुरू होगा, जैसे दीपावली छठ वगैरह में सज के तैयार होता है, सज के तैयार रहेगा। हमारे जो भी प्रशासनिक स्तर के लोग हैं, हमारे मॉल प्रशासनिक, उन सभी सभी लोगों को बहुत कड़ा डायरेक्शन ऊपर से रहता है मेरा, being a G M P N M mall. <clears throat> तो वो सब कुछ लगभग हम पूरा कर चुके हैं और इस बीच लगातार प्रोग्राम भी मॉल में हर आफ्टर अल्टरनेट डे हो रहा है कुछ न कुछ। उसमें भी चाहेंगे कि कोई अच्छा सा प्रोग्राम उस दिन खास करके बाहर में जनरल लोगों के लिए हो, उसका कोई टिकट या कोई चीज़ नहीं, हम लोग कुछ नहीं लेते हैं। ये जस्ट एक मॉल का अपना रिपुटेशन, फुटफॉल या बाकी लोगों का अपना आने जाने के लिए वो इंटरटेनमेंट का साधन रहता है। और ये कंटिन्यू मेरा आज दस दिन से चल रहा है हर आफ्टर अल्टरनेट डे, और ये, ये थर्टी फर्स्ट, थर्टी फर्स्ट तक दिसंबर तक इसको ले जाएंगे।
पिछले दो सालों से कोविड ने हमारी इन सेलिब्रेशंस पे एक अंकुश लगा रखा था। इस साल हमारा प्लान था कि हम इसे बहुत ज़ोर शोर से मनाएंगे, बट because हम लोग पिछले सात सालों से सर्व कर रहे हैं तो हमारी एक जिम्मेवारी भी है कि हम जो हमारे गेस्ट हैं उनकी सेफ्टी का भी ध्यान रखें। ये कोविड का जो नया वेरिएंट ओमिक्रोन आया है, हम अभी फ़िलहाल उस पर नज़र बनाए हुए हैं कि अगर उसका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं होता और अथॉरिटीज़ हमें परमिशन देती हैं तभी हम अपने नए साल का प्लान करेंगे। अदरवाइज़ अगर इससे थोड़ा सा भी इम्पैक्ट अगर हमारे गेस्टों को होता है तो हम कोशिश करेंगे कि न्यू ईयर का प्लान ड्रॉप कर दें और लोगों के लिए रेस्टोरेंट में जनरल डाइनिंग की सुविधा उपलब्ध कराएं।
लास्ट ईयर भी कोविड के वजह से तो कुछ खास तैयारी न रहा, ना ना ही कस्टमर उस टाइप से थे, इसलिए हम लोग भी उस तरह से प्रिपेयर नहीं किए थे। इस बार भी, इस बार उम्मीद थी कि हम लोग न्यू ईयर में कुछ अच्छे तैयारी करें, प्रोग्राम करें, गेस्ट को एंटरटेनमेंट के लिए, कस्टमर के लिए कुछ अरेंजमेंट करें, बट ओमिक्रोन का जो अभी लहर चला है उसके वजह से थोड़ा हम लोग भी सतर्क हैं और रिस्क लेने से डर रहे हैं थोड़ा कि कस्टमर आएगा नहीं आएगा, क्योंकि दो साल से तो फ्लॉप ही सीज़न चल रहा है हम लोग का, इसलिए वैसी कुछ तैयारी नहीं है, नॉर्मल ही हम लोग तैयारी लेके चल रहे हैं, रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं।
ओमिक्रोन की वजह से बाहर जाने का रुझान कम हुआ है। इसकी तस्दीक टूर एंड ट्रेवल एजेंसी से जुड़े लोग भी कर रहे हैं।
नया साल आ रहा है और इस बार लोग पहले के मुताबिक थोड़ा सा जिनकी जहाँ पे श्रद्धा है ऐसे लोग घूमने वाले तो गोवा जा रहे हैं, कलकत्ता जा रहे हैं। और ऐसे लोग नॉर्मल में अगर अगल बगल जाना होता है तो लोग विंध्याचल चले जा रहे हैं, मैहर चल जाते हैं। बिहार में लोग अपना थावे पे, थावे मंदिर की ओर जाते हैं दर्शन करने के लिए।
राजगीर भी।
हाँ, राजगीर भी लोग जाते हैं।
अभी कोई स्थिति नहीं देखा जा रहा है सर, अभी कोई कहीं का भी नहीं आ रहा।
कारण क्या है?
कारण है वही, अभी कोरोना फिर से स्टार्ट हो गया, इसी कारण नहीं जा पा रहा है कहूँ कोई आदमी। हाँ, पैकेज पहले बेचते करते थे, अभी नहीं हो पा रहा है पैकेज।
टूर पैकेज देते थे।
अभी कोई उपाय नहीं है।
महामारी के इस दौर में बहुत से युवा वर्क फ्रॉम होम में हैं और वे नए साल का जश्न भी परिवार के साथ घर में मनाना चाहते हैं।
तो नया साल आने वाला है, जाहिर सी बात है कि नए साल का अपना उमंग होता है, तरंग होता है, लोग अपने अपने तरीके से सेलिब्रेट करते हैं, उसका स्वागत करते हैं। एक रेस्टोरेंट में हम पहुंचे हुए हैं और देखिए कि यूथ जो है पटना का वो पहुंचा हुआ है यहाँ पर एंजॉय करने के लिए, खाने पीने। ये बताइए कि आप करते क्या हैं और इस बार नए साल का स्वागत कैसे कर रहे हैं?
बेसिकली अभी मैं जॉब कर रहा हूँ, एडटेक प्लेटफॉर्म में मैं अभी जॉब कर रहा हूँ। और नया साल जैसा कि आप देख रहे हो अभी कोरोना है तो थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है बाहर जाने को, तो मोस्ट प्रोबेबली हम लोगों का प्लान ऐसा है कि इस बार भव्य जो मंदिर इस बार बना है हमारा काशी विश्वनाथ में, हम लोग वहाँ जाएंगे घूमने और थोड़ा श्रद्धा भी अपने लोगों को देंगे और अपने आप अंदर भी श्रद्धा जगाएंगे न्यू ईयर को लेके। तो ये हमारा मतलब बेसिक मोटो है, प्लान है जो हम लोग साथ में दोस्त लोग के साथ मिलकर कर रहे हैं।
अच्छा, वर्क फ्रॉम होम आप कर रहे हैं। पहले अगर आप पुणे में आप शायद काम करते हैं तो वहाँ से कहाँ जाते थे घूमने फिरने, और तब और जब कोरोना आ गया, पिछले साल लोग नहीं जा सके, तो कितना मिस किए थे?
डेफिनेटली मिस तो बहुत किए, बट ये भी अच्छा था कि हम लोग हर बार क्या रहता था कि हम लोग बाहर रहते थे, घर के बाहर। <clears throat> वहाँ पे मतलब फैमिली लोग तो नहीं रह पाता था, फ्रेंड्स के साथ हम लोगों को पार्टी करना पड़ता था, या फिर गोवा चले गए या कहीं पे भी चले गए हम लोग पार्टी करने के। इस बार क्या हो गया, कोरोना को लेके हम लोग अपने घर पे रहे और बहुत अच्छी बात है कि हम लोग अपने मदर फादर के साथ ये न्यू ईयर मना पाए पिछले दो साल के लेके। तो ऐसा भी नहीं था कि हम लोग कुछ मिस किए, मदर फादर के साथ भी मनाना एक बहुत अच्छी बात थी कि हम लोग उनके साथ भी नया ईयर मना रहे। हर बार हम लोग बाहर ही रह जाते थे, सिर्फ फ़ोन कॉल पे बताना रहता था कि मम्मी happy new year, पापा happy new year. तो इस बार साथ में मिलके मना रहे तो वो भी एक खुशी की बात हो जाती है हम लोगों के लिए। जी।
आप बताइए कैसे मना रहे हैं, कहाँ जाना है, कहाँ जाते थे?
हम पहले तो हम वैसे हमेशा घर ही आते थे न्यू ईयर क्रिसमस मनाने के लिए हमेशा। ये हमेशा से रहा है कि जब भी न्यू ईयर हो या तो फिर क्रिसमस हो तो मैं हमेशा घर मतलब फैमिली के साथ ही टाइम स्पेंड करूँ और फैमिली के साथ जितना टाइम स्पेंड करूँ क्योंकि बहुत ही कम छुट्टी मिलता है तो आ, वैसे मैं रांची में रहता हूँ मैं जॉब गुड़गांव में है मैं सॉफ्टवेयर डेवलपर हूँ तो थोड़ा सा छुट्टी का कभी प्रॉब्लम होता है तो जब भी छुट्टी मिलता है तो हम कोशिश करते हैं फैमिली के साथ जितना टाइम स्पेंड कर पाएँ तो हमेशा हम न्यू ईयर और क्रिसमस में हमेशा फैमिली के पास चले जाते हैं।
कहाँ आप रहते हैं? आप बताइए।
न्यू ईयर बेसिकली हम लोग मतलब मैं तो फ़िलहाल अभी पटना में ही जॉब कर रहा हूँ। मैं पटना में ही कर रहा हूँ और न्यू ईयर हम लोग फैमिली के साथ ही अभी सेलिब्रेट कर रहे हैं। लास्ट
ऐसे कहाँ जाते थे घूमने फिरने, अगर जाते हैं कि नहीं?
ऐसे जाते हैं मतलब बाहर जाते थे, नेपाल का टूर हो जाता था, इसके पास पुणे चले जाते थे फ्रेंड के पास, और और भी बहुत जगह जाते थे जहाँ जहाँ फ्रेंड रहते हैं, क्योंकि मैं पटना में ही जॉब कर रहा हूँ लास्ट फाइव ईयर्स से, तो इसलिए।
कहाँ कहाँ? तो इस बार कहीं बाहर जा रहे हैं कि नहीं?
नहीं, इस बार तो नहीं जा रहे हैं, क्योंकि इस बार सारे फ्रेंड्स का वर्क फ्रॉम होम है, तो यहीं पे सेलिब्रेट करेंगे सारे एक साथ मिलके।
पटना के जाने माने डॉक्टर अमूल्य सिंह खुद भी घूमने के काफी शौकीन हैं। वो बहत्तर यात्राएँ कर चुके हैं। इनका कहना है, नए साल पर आप घूमने जा रहे हैं तो सावधानी जरूर बरतें और कोविड गाइडलाइन का पालन करें।
मैंने पिछले 11 या 12 वर्षों में करीब बहत्तर कंट्री में गया हूँ। ज़्यादातर तो व्याख्यान देने के लिए गया हूँ, ऑर्थोपेडिक्स का व्याख्यान देने के लिए इंटरनेशनल फोरम में। कुछ जगह पारिवारिक हम लोग ज़रूर गए हैं घूमने के लिए, अपने मैं, मेरी पत्नी, मेरे दोनों बच्चे जाते थे, बहुत इंजॉय करते थे। ज़रूर बोलूँगा कि कहीं ना कहीं शांति तो बहुत है। बाहर में आप जब चले जाते हैं, वो न्यूजीलैंड हो, ऑस्ट्रेलिया हो, पॉपुलेशन कम है, शांति है, आप खूब इंजॉय करते हैं। और दूसरी बात ये भी बोला जाएगा, मोबाइल से थोड़ी दूर आप रहते हैं तो आपको पता नहीं चलता है, आप अपने परिवार के समय हर आनंद को उठाते हैं उस वातावरण में।
लेकिन जब आप अपने शहर में रहते हैं तो आप अपने काम में ज़्यादा व्यस्त रहते हैं। हम लोग भी डॉक्टर हैं तो नेचुरली मरीजों का फ़ोन आता रहता है और जब आप अपने वर्क स्टेशन पे हैं तो मरीजों को अनदेखा नहीं कर सकते हैं, तो काम ही आपकी पूजा हो जाती है। और बाहर जब रहते हैं तो टोटल फ्री होके टोटल इंजॉयमेंट के मूड में रहते हैं और स्पेशली अगर बच्चे साथ में हैं तो लगता है कि सारे स्वर्ग वो आपके साथ है।
नए साल का जश्न घर हो या बाहर, जोश कायम रहना चाहिए। ओमिक्रोन के खतरे को देखते हुए सतर्कता और सावधानी तो रहनी ही चाहिए। रितेश, जी मीडिया, पटना।